Hello guys, welcome back to our channel multi degree education. आज के video में हम बात करने वाले हैं T N E A twenty twenty four के overview, application form, exam date, syllabus, eligibility criteria के रिगार्डिंग हम पूरी डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। T N E A twenty twenty four के सबसे पहले हम ओवरव्यू देख लेते हैं। इसका जो फुल फॉर्म है वो है Tamil Nadu engineering admission, conducting authority है अन्ना यूनिवर्सिटी, एडमिशन लेवल है स्टेट लेवल, कोर्स ऑफर करती है यूजी इंजीनियरिंग के कोर्स ऑफर करती है। एप्लीकेशन का जो मोड है ऑनलाइन मोड है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें, नोटिफिकेशन रिलीज होगा सेकंड वीक ऑफ जून दो हज़ार चौबीस, रिलीज होगा online application third week of June, last date है फोर्थ वीक ऑफ जुलाई और certificate verification first week of August और जो एड्रेसल होता है वो थर्ड वीक ऑफ अगस्त। और उसके अभी हम बात करते हैं इसके Application form के बारे में जान लेते हैं। Application form रिलीज होता है थर्ड वीक ऑफ जून दो हज़ार चौबीस। आपको सबसे पहले basic detail, personal, academic, contact detail आपको प्रॉपरली और वैलिड तरीके से फुलफिल करना है। इनका जो Application form रिलीज होता है ऑनलाइन मोड में होता है। आपको सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखने के बाद अपनी इजीली Application form को फिलअप कर सकते हो। आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा, स्पेसिफिक साइज ऑफ फॉर्मेट में आप अपलोड कर सकते हो। लास्ट डेट है फोर्थ वीक ऑफ जुलाई दो हज़ार चौबीस। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आपको ऑनलाइन मोड में पेमेंट करना है। Credit card, debit card, net banking के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। एप्लीकेशन का जो फीस है नॉन रिफंडेबल है। जनरल कैटेगरी का जो एप्लीकेशन फीस है पाँच सौ रुपये, S C S T S C A category का जो एप्लीकेशन फीस है वो टू फिफ्टी रुपीज़। आप कैसे अप्लाई कर सकते हो उसके लिए आपको नॉर्मली उनके ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है, वहां पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का टैब दिखेगा, वहां पे सिंपली न्यू मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपको वैलिड तरीके से ऐड करना है। उसके बाद आपको सारी डिटेल्स को प्रॉपरली तरीके से भरना है। उसके बाद आपको पेमेंट करना होगा ऑनलाइन मोड के through, credit card, debit card, net banking के थ्रू आप इजीली पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करके आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है फॉर ए फ्यूचर रेफरेंस। अभी हम इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। आपको normal eight nine ten eleven twelve आपको पास आउट करना पड़ेगा इन तमिलनाडु और कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आप कर सकते हो। आपको एट टू ट्वेल्व का किसी भी अगर आप आउटसाइड तमिलनाडु करते हो, अगर आपको ओरिजिनल नेटिविटी सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अंदर नॉर्मल आपको जो है पास्ट फाइव ईयर आपका जो है वो नेटिव होना चाहिए तमिलनाडु से, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप श्रीलंका तमिलनाडु रिफ्यूजिस्ट हो, अगर आप तमिलनाडु से स्टडी कर रहे हो, आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए रेसिडेंशियल का। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपको इलेवन ट्वेल्व को करना पड़ेगा, कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आप कर सकते हो। मैंडेटरी सब्जेक्ट आपको एलिजिबल करना पड़ेगा physics, maths and chemistry. Marks की बात करें तो रिजर्व कैटेगरी का रहेगा general category forty five percentage, backward class का रहेगा forty percentage, M B C D N C का जो रहेगा marks forty percentage, S C S T S C A के लिए जो मार्क्स रहेगा forty percentage. Marine engineering course की बात करें, एज लिमिटेड ट्वेंटी फाइव इयर्स, आपको ट्वेल्थ पास आउट करना पड़ेगा, कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से कर सकते हो। आपको पी सी एम में एटलीस्ट सिक्सटी परसेंटेज आना चाहिए और फिफ्टी परसेंटेज मार्क्स आपका इंग्लिश में आने चाहिए। अभी हम बात करते हैं आपको मैंडेटरी पास करना पड़ेगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और इंग्लिश, तो ही आप एलिजिबल कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग आपको भी लेटेस्ट अपडेट मिलती है, हम आपको न्यू वीडियो के थ्रू आपको अपडेट कर देंगे। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.